हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे चैनल KAVINDRA BHAIYA। तो आज हम पढ़ेंगे कक्षा सात का mahan vyakatitav पाठ तेरह। पाठ का नाम है रानी दुर्गावती। इसका हम अभ्यास प्रश्न उत्तर करेंगे। तो चलिए अभ्यास प्रश्न की ओर चलते हैं। तो इसमें हमारा पहला प्रश्न कह रहा है, निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर दीजिए। इसमें हमारा क नंबर है, दुर्गावती को बचपन में कैसी कहानियाँ सुनने का शौक था? तो इसका उत्तर हो जाएगा, रानी दुर्गावती को बचपन में वीरतापूर्ण एवं साहस भरी कहानियाँ सुनने व पढ़ने में अच्छा लगता था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं ख नंबर, दुर्गावती के पुत्र का क्या नाम था? तो इसका उत्तर हो जाएगा, दुर्गावती के पुत्र का नाम वीर नारायण था। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं ग नंबर, आसफ खान ने गढ़मंडल पर आक्रमण क्यों किया? तो इसका उत्तर हो जाएगा, आसफ खान ने गढ़मंडल पर आक्रमण इसलिए किया ताकि गोंडवाना को जीतकर अकबर के राज्य में मिला दिया जाए। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं घ नंबर, पुत्र के अंतिम दर्शन के लिए रानी ने क्या उत्तर दिया? तो इसका उत्तर हो जाएगा, पुत्र के अंतिम दर्शन के लिए रानी ने उत्तर दिया, यह मिलने का समय नहीं है, मैं पुत्र से देवलोक में ही मिलूंगी। अगला प्रश्न कह रहा है, प्रश्न दो, सही विकल्प चुनिए। देखिए हमने यहाँ पर सही विकल्प चुनकर आपको दिखाया है। इसमें प्रश्न क कह रहा है, रानी दुर्गावती दलपति शाह से विवाह करना चाहती थी क्योंकि, इसमें विकल्प दिया है वे बड़े देश के राजा थे, दो में दिया है वे बड़े वीर थे और तीन में दिया है वे बड़े सुंदर थे। तो इसका सही हो जाएगा वे बड़े वीर थे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं ख नंबर, कह रहा है इसमें युद्ध भूमि में रानी ने तलवार अपनी छाती में भोंक ली क्योंकि, इसमें पहला विकल्प कह रहा है उसके पुत्र की मृत्यु हो गई थी, दूसरा कह रहा है वो जीते जी शत्रु के हाथ में पड़ना नहीं चाहती थी और तीसरा कह रहा है वो युद्ध नहीं करना चाहती थी। तो इसका सही विकल्प हो जाएगा दो नंबर, वह जीते जी शत्रु के हाथ में नहीं पड़ना चाहती थी। इसमें देखिए हमारा, इसमें हमारा जितना भी प्रश्न था हमने आपको दिखा दिया, इसका उत्तर भी आपको बता दिया। तो हम इसका अगला पाठ आपको अगले वीडियो में बताएंगे। धन्यवाद।